मोदी जी चाहते हैं कि आज की युवाद दिन भर मोबाइल पर लगे रहे जए श्रीराम कहें और भूके मर जाए ये बात राहुल गांधी ने शाजापूर में भारत जोडो न्याय यात्रा के दोरान नुकर सभा को संबोधित करते हुए कही है सुरान राहुल गांधी के साथ PCC चीफ जीतू पठवारी कुनाज शौधरी सहित अन्य नेता मौजुद रहे देखें ये खास ख़बार शाजापूर पहुंची राहुल गांधी की न्याय यात्रा ये मोदी पार राहुल गांधी ने बोला जुबानी हमला जातिवाद के नाम पर लड़ा रहे हैं मोदी बोले राहुल गांधी MP में बढ़ती गर्मी के बीच लोगसभा चुनाव की तपस तेश हो चली है वहीं राहुल गांधी की न्याय यात्रा जैसे जैसे प्रदेश में आगे बढ़ रही है वैसे वैसे राहुल गांधी के जुबानी हमले भी भाजपा पर तलخ दिखाई दे रहे हैं जहां एक बार फिर शराजापुर में राहुल गांधी ने पीए मोदी पर जुबानी हमला बोला और कहा कि मोधी जी चाहते हैं कि आज की युवाद दिन भर मोबाइल पर लगे रहें जै श्री राम कहें और भू के मर जाएं चाइना का माल इंदुस्तान में बिखे लिए रोजगार चीन लिया चाइना की युवाद को फाइदा हो रहा है शाजापूर पहुंची भारत जोड़ो नियाई यात्रा के दोरान कॉंग्रिस नेता राहूल गांधी ने टंकी चोराहा परिस्थित नुकर सभा को संबोधित किया इस दोरान उन्होंने कहा कि पूरे देश में बेरोजगारी का आलम है मोधी सरकार ने अगनीवीर योजना लाकर जुवाओं को बेरोजगारी की मोहाने पर खड़ा कर दिया है इसी के साथ ही यहाँ पर उन्होंने पिछड़ा वर्ग का मुद्दा उठाते हुए केंद्र और प्रदीश की भाजपास सरकार को जम कर लताड़ा मोधी जी यह नी चाहते है बता दें कि राहूल गांधी की निया यात्रा आज राजकर से शाजापूर जिले में पहुंची वहीं आज उज्जैन में बाबा महाकाल के दरबार में हाजरी लगाएंगे विरो रिपोर्ट, MP News, शाजापूर श्यूल